Hello everyone, this is Pradeep Verma, the commerce guru. स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel commerce study zone में। तो एक बार फिर प्रस्तुत हूँ आप सभी के बीच एक बहुत ही खास वीडियो के साथ, जिसमें कि मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ कुछ tricks और साथ ही साथ मेरे तरफ से कुछ suggestions जो होप्स हो कि आप सभी के लिए एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, सो that कि आप score कर सकें अपने डिज़ायर्ड टारगेट जो कि है 40 marks आउट ऑफ 40 अपने आने वाले term 1 examination में। तो इसमें बेसिकली हमें कुछ और नहीं, question paper के सेक्शन वाइज डिवीज़न और उनके नंबर ऑफ अटेम्प्टेड क्वेश्चन जो हमें करने हैं पर maximum permitted questions, time management, various types of planning, ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इन सब के लिए आपको कुछ और नहीं करना है, बस बने रहना है वीडियो के एंड तक। और साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट किए हैं, तो बस एक लाइक ज़रूर करिए मेरे एफर्ट्स को, और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं question paper के जनरल इंस्ट्रक्शन से, जो कि question paper में प्रिंटेड रहेंगे। But as you all know कि paper में हर एक मिनट बहुत ही कीमती है, तो मैं बस यही चाहूँगा कि आप सभी उन चीज़ों को पहले से ही अच्छे से दिमाग में सेटअप कर लें, सो that कि paper का जितना भी समय आपको मिलना है वो हर एक सेकंड, वो हर एक मिनट आपके क्वेश्चन अटेम्प्ट के लिए ही काउंटेड हो। तो let's start with the general instructions जो question paper में मिलने वाला है और जिसे कि सीबीएसई ने सजेस्ट ऑलरेडी किया हुआ है। <clears throat> तो ये है वो general instructions का एक स्नैप जो कि सीबीएसई ने अपने पोर्टल पर अपलोड किया हुआ है और आप सभी को ऑलरेडी वो चीज़ें प्रोवाइडेड हैं, नेट पे भी अवेलेबल है। तो लेट्स चेक इट क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। पहला इंस्ट्रक्शन जैसे आप देख पा रहे हैं, सॉरी, हाँ, जैसे कि आप पहला इंस्ट्रक्शन देख पा रहे हैं, लिखा हुआ है कि this question paper comprises 3 parts, जिसमें कि है पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3। तो जैसा आप सभी को बताया जा चुका होगा आपके टीचर्स के द्वारा कि आपको बेसिकली पार्ट 1 एंड पार्ट 2 करना है एंड पार्ट 3 सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट्स को करना है जिन्होंने कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग ऑप्ट किया होगा। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि हमारे लिए पार्ट 1 एंड पार्ट 2 ही है और टोटल क्वेश्चंस आपके 69 होंगे, दैट इंक्लूड्स पार्ट 3 क्वेश्चंस, ठीक है। बट आप अगर पार्ट 1 एंड 2 को ही कर रहे हैं तो आपको 69 क्वेश्चन तक नहीं जाना है, आपका पार्ट क्वेश्चन नंबर 55 तक ही सिर्फ आपको मिलेगा।
एंड then उसके बाद लिखा है क्वेश्चन इंस्ट्रक्शन नंबर टू में कि पार्ट वन ये कंपलसरी है हर एक बच्चे के लिए। पार्ट थ्री, पॉइंट नंबर थ्री में लिखा है पार्ट टू जो कि किस पोर्शन को कवर करता है, analysis ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को। एंड पार्ट थ्री जो कि आपका, जैसे मैंने पहले बताया, कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग है, जो किसी दो में से आपको एक ही को करना है and you have to attempt only one of the given options. तो ये बात पहले भी बताया जा चुका है। फोर्थ पॉइंट में आपको दिख सकता है कि चार तरह के डिटेल्स बताए गए हैं जिस पर हम डिटेल्स में बात करेंगे अपने नेक्स्ट स्लाइड में। और जैसा देख रहे हैं आप इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, there is an internal choice provided in each section. Sections के अकॉर्डिंग कुछ चॉइसेस आपको मिले हैं, वो सब इस पॉइंट फोर पॉइंट में कवर किए गए हैं और जिसको मैं एक्सट्रीमली डिटेल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूं अपने नेक्स्ट पोर्शन में, तो वहां पर इस पर बात करेंगे। फिफ्थ पॉइंट दिया है all questions carry equal marks. As you all know कि आपके पेपर्स में 40 आउट ऑफ 40 uh, हर क्वेश्चंस को एक नंबर नहीं अलॉट किए गए हैं, बल्कि आपको ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं एंड मिलने हैं ओनली 40 marks. जैसे कि आप accountancy की हम बात कर रहे हैं, आपको टोटल 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और आपको मिलेंगे जिसके बदले 40 marks, यानी आपके हर क्वेश्चन में एक नंबर ना होकर 0.88 marks हैं, जिसके बारे में, बारे में मैं आपको ऑलरेडी डिटेल्स में वीडियोज़ में बता चुका हूँ। और यहाँ क्लियर एक instruction, there is no negative marking, जिसका मतलब आप अच्छे से समझ सकते हैं कि आपको कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाहिए। एंड लास्ट इंस्ट्रक्शन है कि specific instruction related to each part, मतलब जैसे आप समझ रहे हैं कि यहाँ पे तीन पार्ट्स हैं, उनमें से हर पार्ट के स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस या सब डिविजन्स यानी जिसको हम सेक्शंस कह सकते हैं, क्लियरली paper में मेंशन रहेगा और candidate should read them thoroughly and attempt accordingly. और suggestions हैं सीबीसी की तरफ से कि उन चीज़ों को थॉरली आप पढ़ें पहले एंड अकॉर्डिंगली उसको आप तब सॉल्व करें। ठीक है, तो आइए अब डिटेल में जानेंगे कि उन इंस्ट्रक्शंस के एक्सप्लेनेशन क्या क्या है, point to point by point. जैसा आप देख रहे हैं पॉइंट वन में लिखा है this question paper comprises three parts, that is part one, part two and part three, and there will be sixty nine question in the question paper. इसके बारे में बता दिया आपको मैंने कि हमें पार्ट वन एंड पार्ट टू ही बेसिकली देखना है, जिसमें क्वेश्चन नंबर 55 तक हमें करना रहेगा। 56 से लेकर 59 सिर्फ उन्हीं को करना है जिन्होंने पार्ट टू के जगह पार्ट थ्री को अटेम्प्ट करना है। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान रखना होगा। सेकेंड पार्ट पॉइंट इंस्ट्रक्शंस का था कि पार्ट वन सभी के लिए कंपलसरी है। तो पार्ट वन में जितने क्वेश्चंस मिलेंगे वो आप सबको करने होंगे, चाहे आपने कंप्यूटराइज अकाउंटिंग लिया हो चाहे ना लिया हो। पॉइंट नंबर थ्री भी इसी से रिलेटेड है और जो आपको स्पेसिफिक बातें और बताता है कि पार्ट टू जिसमें कि analysis ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट और पार्ट थ्री जिसमें कि कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग दिया गया है, तो आपको कुल मिलाकर पार्ट वन कंपलसरी बनाने के बाद पार्ट टू और पार्ट थ्री ये दो बचते हैं आपके पास।
इन दोनों में से किसी एक को ही आप, आपको अटेम्प्ट करना है, दोनों को नहीं करना है। तो बाय मीन्स आपको क्वेश्चन नंबर 55 तक आप अटेम्प्ट करते हैं तो ये आपका कवर होता है अंडर पार्ट 2। एंड then अगर आप 56 के आगे अटेम्प्ट करना स्टार्ट करते हैं एंड टिल क्वेश्चन नंबर 69, तो ये आपका जाता है पार्ट 3 के अंदर, यानी कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में। तो अगर आपने पार्ट 3 नहीं करना है तो आपको इन क्वेश्चंस की तरफ बिल्कुल नहीं देखना है, ठीक है। इन इंस्ट्रक्शंस को आप जरूर दिमाग में रख के ही पेपर hall में अपीयर करें। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शंस आपका था जो काफ़ी वास्ट है, जिसको हमें डिटेल में यहीं पर एक्चुअली समझना है। और मेरे सजेशन है आप सभी को कि पेपर hall में इन चीज़ों को समझने से अच्छा है कि अपने प्रैक्टिस के दरमियान इन सभी इंस्ट्रक्शंस को घर पर आप रेगुलरली प्रैक्टिस 2-3 दिन भी कर लेंगे तो आपको ये सारी बातें दिमाग में अपने आप सेट हो जानी है। देखिए, इंटरनल चॉइसेस प्रोवाइड किए गए हैं ईच सेक्शन में। तो ये जो पूरा इंस्ट्रक्शन है इंटरनल चॉइस को समझाने के लिए दिया गया है। तो जैसे ये पहला पॉइंट आप देख सकते हैं, पार्ट वन। पार्ट वन में के अंदर कहा गया तीन सेक्शंस मिलेंगे, जैसा हाईलाइटेड है सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी लेटर ऑन यहाँ दिया गया है। तो सेक्शन ए के अंदर बोला गया है कि हैज क्वेश्चंस फ्रॉम 1 टू 18। तो सबसे पहले शुरुआत के 18 क्वेश्चन जो आपको मिलते हैं that is covered under section A of part 1। और उसके बाद सेक्शन बी के अंदर 19 से लेकर 36 क्वेश्चंस मिलते हैं, यानी next 18 questions, and you have to attempt any 15 question each in the both sections. यानी सेक्शन ए के जो 1 से लेकर 18 क्वेश्चंस हैं, 18 टोटल, इनमें से कोई भी आपको 15 कर लेने हैं एंड कोई भी रैंडम 3 क्वेश्चंस आप छोड़ सकते हो, इधर फर्स्ट 3, लास्ट 3 और बीच में से कोई भी ऑड क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं, इसके लिए कोई भी आपको रुकावट नहीं है। Same with section B, that will be covered question number 19 to 36, again next 18 question, उसमें भी आपको 15 ही करने हैं, 3 क्वेश्चन छोड़ देने हैं। और याद होगा ही आप सभी को, जिन क्वेश्चन को आप छोड़ने वाले हैं उन क्वेश्चंस के लिए जो हैश के अंडर कॉलम बना है उसको आपको सर्कल करना होगा। सेकंड पॉइंट बताया गया कि पार्ट 1 का जो सेक्शन सी है, जैसे कि बताया गया था पार्ट 1 टोटल 3 सेक्शंस हैं, तो सेक्शन ए बी हो गया। सेक्शन सी के अंदर बोला गया है कि 37 से लेकर 41, यानी कि आपको टोटल मिलने वाले हैं 5 questions and you have to attempt only 4 question. तो एक आपको यहाँ पर क्वेश्चन छोड़ना है, बाकी 4 कोई भी कर लेने हैं। तो इस तरह से आपका 41 नंबर क्वेश्चन तक कवर होता है अंडर पार्ट 1। तो ये जो 41 तक है ये सबके लिए कंपलसरी वाला क्वेश्चन हो गया है। तो याद रखना आपको एज ए समरी कि 1 से लेकर 41 क्वेश्चन सबको देखना होगा और आपको इन टोटल इसके अंदर करने हैं 15 प्लस 15 30 और प्लस 4 34, यानी इस 41 में से आपको ओनली 34 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने हैं, याद रखिए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट डिटेल की तरफ। तो पार्ट 2, जो बच्चे पार्ट 2 ऑप्ट करेंगे यानी कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग के जगह जो बच्चे मेनली ज़्यादातर सभी लोग करते हैं जो analysis ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसमें दो सेक्शंस मिलने वाले हैं A and B. Section A कह रहा है कि उसके अंदर नेक्स्ट 42 से लेकर 48 ये क्वेश्चंस मिलने वाले हैं 7, टोटल 7 क्वेश्चन, और जिसमें से आपको कितने करने होंगे, 5 ही क्वेश्चंस। तो आपको टोटल मिला 7 क्वेश्चन नेक्स्ट सेक्शन के अंदर, आपको करने कितने हैं, पाँच, तो आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे छोड़ने होंगे और हैश वाले सेक्शन में उसको मेंशन करना होगा। फिर पार्ट टू का सेक्शन भी आता है जिसमें क्वेश्चन नंबर 49 से 59, अ, 49 से 55, यानी कि नेक्स्ट सेवन क्वेश्चन फिर आपको मिलेंगे, बट आपको इस बार सिक्स क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, यानी एक ही क्वेश्चन छोड़ना है सात में से और छः करना होगा। तो इस तरह से पाँच और छः ग्यारह क्वेश्चन आपको करने हैं और प्रीवियस पार्ट वन में आप ऑलरेडी 41 में से 34 कर चुके होंगे, तो 34 उधर और इधर मिलाकर 11, टोटल आपके 45 क्वेश्चन हो गए, यानी आपका paper खत्म हो गया। बट अगर आपने पार्ट टू नहीं ऑप्ट किया, आपने कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग किया है, तो सेम यही जो पैटर्न है कि नेक्स्ट सेवन में से पाँच क्वेश्चन और उसके नेक्स्ट सेवन में से छः क्वेश्चन, पैटर्न वही रहेगा, बस क्वेश्चन नंबर 42 से 48 के जगह आपका क्वेश्चन नंबर हो जाता है 49 से 62, यानी आप 49 62 तभी कर सकते हैं जब आपने 42 से 48 कर ली नहीं किया होगा। और अगर 49 से लेकर के 55 क्वेश्चन आप, अ, नहीं कर रहे हो यानी पार्ट टू, तो आपका 63 से लेकर 69 का नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है। तो यानी हम कह सकते हैं जिन्होंने कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग लिया है वो 55 नंबर क्वेश्चन के बाद तो paper बिल्कुल ना देखें, ठीक है। तो ये था सबसे vast explanation about the instructions. अब आते हैं नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की तरफ। ये है कि all questions carry equal marks, there is no negative marking. ये बात पहले ही बता चुके हैं कि आप कोई भी गलत क्वेश्चन करते हैं तो आपको उसके बदले कोई नुकसान नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यही होगा कि आपको उसमें कोई marks अवार्ड नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट आता है कि specific instruction related to each part and sub divisions that is sections is mentioned clearly before the questions, candidate should read them thoroughly and attempt. मैंने अभी अभी डिटेल में एक्सप्लेन किया है, यही चीज़ आपको paper में हर सेक्शन के नीचे लिखा हुआ मिलेगा। लेकिन मैंने जैसा कहा paper hall में उसको पढ़कर प्रीसियस time अपना वेस्ट ना करें, इन चीज़ों को घर पे इतनी प्रैक्टिस कर ले before going for the appearance in the examination hall, ताकि आपको ये चीज़ें पढ़ना ही ना पड़े, वहाँ पर पता रहे कि आपको इसमें क्या करना है क्या नहीं, ठीक है। तो ये थे वो इंस्ट्रक्शंस जो आपको paper में प्रिंटेड फॉर्म में मिलेंगे, जो आपको paper hall में बहुत ध्यान से देखना है। आगे के वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट कि अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पोर्शन पे। तो अब जैसे मैंने कहा था कि मैं आपको ten important tricks and suggestions देने वाला हूँ, जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है paper को time पर ख़त्म करने की, साथ ही साथ full marks ऑब्टेन करने की। तो आइए बात करते हैं वन बाय वन। देखिए, ये मेरे तरफ से सिर्फ कुछ suggestions हैं, कुछ tricks हैं जिसको कि आप तभी अप्लाई करें जब घर पर पहले प्रैक्टिस करें। आप paper hall में डायरेक्ट इसको करने जाएंगे तो डेफिनेटली आपका paper गड़बड़ हो सकता है। पहले इसकी प्रैक्टिस कर लें, then accordingly उसको परफॉर्म करें। तो पहला पॉइंट मेरी तरफ से है, distribute the whole question paper into various slots so that to complete the paper on time.
आपको अगर paper time पे कंप्लीट करना है तो सबसे पहले आप ध्यान रखिए कि आपके पास जो टोटल 90 मिनट्स हैं उसको एक बार में काउंट मत करिए, आप उसको कुछ पोर्शंस में बाइफर्केट कीजिए, कुछ स्लॉट्स में डाल दीजिए और time को प्रॉपरली उसी अकॉर्डिंग मैनेज करिए। तो मैं उसके लिए आपको एक डमी, एक सैम्पल एग्जाम्पल देने वाला हूँ। देखिए वो क्या है। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया कि स्लॉट वन मैं लेना चाहता हूँ अपने paper में, तो वो स्लॉट वन क्या होगा। तो ये अगेन मैं कह रहा हूँ ये एक सजेशन है, आप इसी ऑर्डर में करें, it is not like that, ये मेरे तरफ से बस एक सजेशन है। तो मैंने क्या किया कि पार्ट वन में से सेक्शन ए को ऑप्ट किया, जिसके अंदर आपको 15 क्वेश्चन मिलने वाले हैं और जैसा आप सभी जानते हैं, सॉरी 15 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, है ना, आपको मिलेंगे 18 क्वेश्चंस। और do not spend more than 30 minutes for the same. ये मेरे तरफ से अगेन सजेशन है कि आपको सेक्शन ए के अंडर में टोटल 15 क्वेश्चंस करने होते हैं और जो कि मिक्सअप होता है थ्योरी और न्यूमेरिकल का, तो इसको आप 30 मिनट से ज़्यादा खर्च ना करें इस पर और 18 में से 15 चुनकर उसको कंप्लीटली ख़त्म कर डालें। ये है पहला सजेशन मेरे तरफ से अंडर स्लॉट वन। स्लॉट टू की अगर हम बात करते हैं, यानी कि 30 मिनट आपके 90 30 मिनट बीत चुके हैं। अब आप अपने सेकंड प्लानिंग, सेकंड फेज में आते हैं, that is called second slot. तो इसमें मैंने जैसे सजेशन के तौर पर ये लिया है कि आपने अब पार्ट टू स्टार्ट करना है, पार्ट वन की जगह पार्ट टू अब आ जाइए। पार्ट टू में आपको दो सेक्शन मिलते हैं, सेक्शन ए एंड बी। तो दोनों सेक्शन के अंदर एक में आपको पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं out of the given seven questions और दूसरे में छः क्वेश्चंस करने हैं आउट ऑफ सेवन क्वेश्चंस। तो उन दोनों ही question, that means all eleven questions आप कंप्लीट कर लीजिए इस पार्ट से। ये हो गया एक चीज़। इसके अलावा आप इसमें और क्या कर सकते हैं, तो इसके अलावा इसमें आप एडिशनली पार्ट वन के बचे हुए पोर्शन यानी सेक्शन सी को भी ला सकते हैं। पार्ट वन का आप ऑलरेडी सेक्शन ए यहाँ देख चुके हैं, पार्ट वन का सेक्शन बी बाकी है अभी, पार्ट वन का सेक्शन सी हम यहाँ ले लेंगे, जिसमें आपको चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे और मिलेंगे जितने भी क्वेश्चन पाँच, उनमें से चार करने होंगे। तो इन ऑल आप स्लॉट टू में जब आप होंगे तो आपको यहाँ से पाँच, यहाँ से छः, ग्यारह और यहाँ से चार, पंद्रह, अगेन आपको पंद्रह क्वेश्चन करने हैं। और इसके लिए आप अपना time management किस तरह रखना चाहेंगे या कितना होना चाहिए, तो वो है मेरे हिसाब से ट्वेंटी मिनट्स। आप ट्वेंटी मिनट से ज़्यादा स्पेंड यहाँ ना करें, मेरा suggestions हैं। और इसी को आपको प्रैक्टिस में मैनेज करना पड़ेगा अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो, और डायरेक्टली paper hall में ये चीज़ मैनेज नहीं हो सकती, इट इज़ इम्पॉसिबल। बट घर पर प्रैक्टिस कर लोगे आप कुछ पेपर्स के साथ तो डेफिनेटली इट इज़ पॉसिबल. ना अपने आखिरी स्लॉट में आते हैं, जैसा आप देख पा रहे हैं अब तक हमने थर्टी मिनट्स और ट्वेंटी, फिफ्टी मिनट्स अब स्पेंड कर लिए हैं आउट ऑफ गिवन नाइन्टी मिनट्स। अभी हमारे पास चालीस मिनट बाकी हैं और कई सारे क्वेश्चन बाकी हैं। तो वो क्या है, वो अगली प्लानिंग क्या है, तो वो देखिए। अब हम बचे हुए पार्ट वन के सेक्शन बी में आते आएंगे, जिसमें नेक्स्ट एटीन में से आपको अगेन फिफ्टीन क्वेश्चंस ही करने होंगे और अगेन सजेशन है कि तीस मिनट ज़्यादा खर्च ना करिए।
30 मिनट आपने इधर खर्च कर लिया, 20 मिनट इधर खर्च कर लिया और 30 मिनट इधर खर्च कर लिया, मतलब आपके 80 मिनट खर्च हो चुके हैं और आपके पास अब बचते हैं सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट, जबकि आपका पूरा paper आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा अब तक। तो वो 10 मिनट आप क्या करेंगे और कैसे यूटिलाइज करेंगे? तो keep final 10 minutes at least in your hand. तो ये सबका टारगेट होना चाहिए आप सभी का कि आपके पास कम से कम वो 10 मिनट तो बचा होना चाहिए उस स्लॉट के अंदर, जिसको आप यूज़ करेंगे अपने रिवीजन पर्पस के लिए कि आपने किसी क्वेश्चन का कोई गलत आंसर गलती से टिक नहीं कर दिया, या अपने रिस्पॉन्सेज को क्रॉस चेक करने के लिए। और आप सब जानते हैं कि इस 10 मिनट का कितना इंपॉर्टेंस है कि अगर किसी चीज़ को आपने गलत सर्कल कर दिया है तो आप हैश वाले, सॉरी हैश नहीं, क्योंकि हैश में तो आपको अनअटेम्प्ट को मार्क करना है, आप जाएंगे किसमें, अपने स्टार वाले सेक्शन के अंदर, कॉलम जो स्टार का बॉक्स है उस बॉक्स में आप अपना आंसर यानी रिस्पॉन्स चेंज कर सकते हो अगर आपने किसी और को सर्कल कर दिया है तो। तो इस 10 मिनट में आप उसी को अच्छे से use करिए, रिवाइज करिए, क्रॉस चेक करिए और अपने बॉक्स का प्रॉपरली use करिए। तो अकॉर्डिंगली आपका कोई भी नुकसान जो हो सकता है लापरवाही की वजह से वो नहीं होगा। तो ये हो गए आपके पहले कुछ सजेशन, कुछ tricks. अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। तो नेक्स्ट पॉइंट ये है आपका, make a proper planning and execution of reading time of 20 minutes instead of 15 minutes. तो आप सभी जानते हैं कि प्रीवियसली बोर्ड examination में सीबीएसई हमें 15 मिनट्स की टाइमिंग देती थी reading के लिए, बट अब paper को reading time देने के लिए सीबीएसई ने हमें 20 मिनट प्रोवाइड किया है। ठीक है, तो आपको जैसा मालूम है कि आपका ओ एम आर प्रीफिल्ड रहने वाला है, उसमें डेटा पहले से ही भरे रहेंगे, बस आपको दो एक कॉलम्स को भरना है, रेस्ट डेटा आपका पहले से ही भरा रहेगा। तो आपके पास पूरा का पूरा 20 मिनट्स अवेलेबल है for the reading of question paper. तो बहुत अच्छे से प्लानिंग करिए, it is, uh, an opportunity कि आप अपने पूरे 90 मिनट्स को कैसे स्टार्ट करने वाले हो। ये ना होने पाए कि आप सीधे सीधे 90 मिनट्स के अंदर अपना एग्जीक्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं। आप अपने उस 20 मिनट्स के ही अंदर प्लानिंग करिए जिसको कि आप एग्जीक्यूट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग अपने नेक्स्ट 90 मिनट्स में। तो एक मिनट भी आपका वेस्ट नहीं होगा इस तरह से। नेक्स्ट है एक suggestion, select the best questions to be attempted on priority basis. देखिए ये सबसे एक इंपॉर्टेंट फेज है क्योंकि ये मैक्सिमम बच्चे यहाँ पर बहुत ज़्यादा लापरवाह हो जाते हैं। आपको क्या करना है कि एक सिरे से क्वेश्चंस नहीं लगाने हैं। अगर आपको सारे आते तो that is other part, but अगर आपको नहीं आते paper में सारे क्वेश्चन तो क्या करिए, आप उनमें से पहले बेस्ट क्वेश्चन को सिलेक्ट करिए जो आपको अटेम्प्ट करने हैं प्रायोरिटी बेसिस पर। प्रायोरिटी इन द सेंस मेरा कहने का यह है कि आपके नॉलेज में जो बेस्ट आपको पता है वो आप पहले चुनिए, इंस्टेड कि आप सभी क्वेश्चंस, टफ क्वेश्चंस जो नहीं आता उस पर अपना समय वेस्ट कर रहे हैं। And out of the total 55 printed questions from all the two parts, that is part 1 and part 2, मैंने पार्ट 3 को इंक्लूड नहीं किया है, एंड वेरियस सेक्शंस। तो जैसे आप सभी जानते हैं कि in all part 1 and part 2 मिलाकर 5 सेक्शंस आपको मिलने वाले हैं और उन पांचों सेक्शंस में आपको 15 plus 15 plus 4 plus 5, uh, sorry, 5 plus 4 plus 4 ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपको करने होंगे। इन क्वेश्चंस को आप पहले स्कैन करिए reading time में और तय करिए कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको बेस्ट नोन है, बेस्ट अंडरस्टैंडिंग है, तो उन्हीं को पहले से आप स्टार्ट करिए। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आपके लिए है Give preference to the theoretical question first. आपके paper में जैसा आप जानते हैं थ्योरेटिकल भी क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, न्यूमेरिकल्स भी, और आप सभी जानते हैं थ्योरेटिकल क्वेश्चन बस कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग है। अगर आपको आता है तो it will take hardly 10 second, 15 second या बहुत मुश्किल से 25 या 30 सेकेंड्स लगेंगे। यानी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को करने के लिए हमारे पास समय बहुत बच जाता है। तो अगर आपके paper में आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन इजीली समझ में आ रहा है तो पहले आप प्रायोरिटी उन्हीं को दीजिए, आप उन्हीं को अटेम्प्ट करने की चॉइस करिए, और अगर उसमें न्यूमेरिकल छूटता है तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको 18 में से 15 करने हैं। It doesn't matter कि आपने न्यूमेरिकल किया कि थ्योरेटिकल किया, ताकि आप मैक्सिमम समय अपना बचा सके, क्योंकि आपके paper में न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन बहुत सारे हैं। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को करने में time थोड़ा सा ज़्यादा लगता है इन कंपेरिजन थ्योरेटिकल, और कुछ कुछ क्वेश्चन में और भी ज़्यादा लग सकता है। तो उसके time को एडजस्ट करने के लिए आपको मैक्सिमम थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट कर लेने हैं, ताकि आपका time एकदम से आपके पास सेव हो सके। नेक्स्ट आते हैं, do not try to spend more than 3 minutes in any question. देखिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट पॉइंट, 3 मिनट से ज़्यादा किसी भी समय आपके किसी भी क्वेश्चन के लिए आप नहीं दें। आप जब कोई क्वेश्चन करें तो time जरूर देखते रहें, 3 मिनट से ज़्यादा अगर लग रहा है तो इसका मतलब है कि आप या तो डाउट में हैं या आपका वो कॉन्सेप्ट कहीं गड़बड़ हो गया आज के paper में उसमें, तो आपको उस क्वेश्चन को छोड़ देना आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि 3 मिनट ज़्यादा खर्च करके आप एक सही क्वेश्चन करेंगे और and point eight eight marks लाएंगे तो ये घाटे का सौदा आपके लिए है। तो बिल्कुल कोशिश ना करें आप कोई ऐसा क्वेश्चन करने के लिए जो आपको 3 मिनट ज़्यादा आपका वेस्ट कर रहा है। In case it is taking more than the expected time, तो जो आपका एक्सपेक्टेशन है कि 3 मिनट्स के अंदर हमें एक क्वेश्चन कर लेना है कोई भी न्यूमेरिकल, उससे ज़्यादा अगर वो समय लग रहा है तो आप क्या करें, तो it will be better to leave that question, उसको छोड़ ही दीजिए एंड उसको बाद के लिए छोड़ दीजिए कि अगर मेरे पास कोई दूसरा चॉइस नहीं बचेगा तो लास्ट में बचे हुए समय में उसको करेंगे, और अगर कुछ नहीं बचेगा तो उसमें कोई भी एक ऑप्शन चुन लेंगे, क्योंकि वैसे भी वो समय हमारा बर्बाद कर रहा है, हमें नहीं आता। तो ये आपके दिमाग में एक क्लियर बात होनी चाहिए, ये नहीं कि examination hall में गए और नर्वस होकर आप इस चीज़ों में अपना समय किल कर रहे हैं अननेसेसरी। तो नेक्स्ट आता है पॉइंट आपके लिए कि extreme careful, carefully count the number of questions attempted. जैसा आप सभी जानते हैं कि आपको क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करना है उसके एक प्रॉपर कोडिंग है कि पहले 18 में से 15 ही सिर्फ करने हैं, नेक्स्ट 18 में से भी 15 सिर्फ करने हैं, तो एज ऑन कई सारे पैटर्न हैं। तो उन पैटर्न को आप अच्छे से एश्योर करते जाएं कि आप उससे ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हो कि ओ एम आर में अगर आपको 18 में से 15 अटेम्प्ट करने को बोला गया है, आपने 18 के 18 कर डाले, 16 कर डाले, मतलब 15 से ज़्यादा, तो जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपने किया उसको चेक नहीं किया जाएगा। ये नहीं सोचना आपको कि गलत किया है तो सही वाले को सही माना जाएगा, ऐसा नहीं है। फर्स्ट 15 क्वेश्चन को काउंट किया जाएगा और उसके बाद का कोई भी क्वेश्चन जो आपने सही भी किया हो तो इग्नोर कर दिया जाएगा। इसीलिए आप अपना time अननेसेसरी वेस्ट ना करें, so that to avoid more than, uh, avoid more than the maximum allotted number of questions for each section, it will save the wastage of time. तो अगर आप अपना time वेस्टेज नहीं करना चाहते हैं तो जिस सेक्शन में जितने मैक्सिमम क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं उसको अच्छे से देखें और उससे ज़्यादा आप अटेम्प्ट करने की कोशिश बिल्कुल ना करें, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, in case of any difficult calculations and concepts. मान लेते हैं कि paper hall में ऐसा हो जाता है कि आपका कोई क्वेश्चन उस दिन डिफिकल्ट कैलकुलेशन के लिए दे दिया है या कॉन्सेप्चुअली थोड़ा सा डिफिकल्ट आपको लगने लगा, तो आप उसको छोड़िए नहीं, कोशिश करिए ये चीज़। क्या कोशिश करिए? Try to find out any hint out of the given options itself. कई बार ऐसा होता है कि हमें उस क्वेश्चन का जवाब नहीं मालूम होता, लेकिन जब हम ऑप्शंस देखते हैं तो हमें लगता है क्लियरली कि बाकी जो तीन ऑप्शंस है वो तो इसके जवाब हो ही नहीं सकते, तो जो एक ऑप्शन बच रहा है वही सही जवाब होगा। तो इन दिस वे कई बार क्वेश्चन में हिंट को देखकर, दैट मीन्स कि उन चारों ऑप्शंस को देख करके ही हमें हिंट मिल जाता है कि इसका सही जवाब क्या होने वाला है। तो इसीलिए किसी न्यूमेरिकल क्वेश्चन को करने के समय अगर आपको डिफिकल्टीज फेस हो या किसी थ्योरेटिकल के कॉन्सेप्ट को पिक करने में डिफिकल्टी आए तो आप ऑप्शंस को देखकर भी दिमाग लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है point number eight, be watchful and careful while attempting the assertion reason questions. आप सभी जानते हैं कि paper में आपको असर्शन रीजन क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तो उसको करते समय बहुत ज़्यादा आपको अलर्ट रहना है। अब उसके लिए भी एक सजेशन मैंने दिया आपको कि सबसे पहले आप कंक्लूड करिए कि दोनों जो स्टेटमेंट्स आपको दिए हुए होंगे ए और आर के नाम से, वो सही है कि गलत है। मतलब पढ़िए और कॉन्सेप्ट्स के अकॉर्डिंग अगर सही है तो paper में आप उसको टी लिख लीजिए, गलत है तो एफ लिख लीजिए। ठीक है, ये क्यों लिखेंगे आप? इसलिए ताकि आप पिक कर सके अपना करेक्ट चॉइस। जैसा आप सभी जानते हैं कि असर्शन रीजन के अंदर चार तरह के चॉइसेस बनाए जाते हैं, उसकी कोडिंग एक फिक्स कोडिंग है। तो अगर आपने ऐसा तय कर लिया कि जो स्टेटमेंट आर है वो सही है, मतलब ये मानते हुए कि जो पहला स्टेटमेंट ए है वो तो सही है ही, और साथ ही साथ जो दूसरा स्टेटमेंट रीजन का है वो भी हम मान लेते हैं कि सही है इन केस, तो ऐसे क्वेश्चन में आपके पास क्या ऑप्शन हैं? तो अगर आपका आर का स्टेटमेंट करेक्ट है और सपोर्ट भी कर रहा है अपने स्टेटमेंट ए को, यानी जो स्टेटमेंट ए में लिखा है उसको एग्जैक्टली सपोर्ट करता है आर में लिखा हुआ स्टेटमेंट, तो आपका जो चॉइस हमेशा होगा वो ऑप्शन ए होगा, जिसके अंदर लिखा होता है both the statements are correct and R is the correct explanation of A. ठीक है, बट इन केस ऐसा हो जाए कि आपका ए सही है और आर गलत एक स्टेटमेंट है, सॉरी वो भी सही है लेकिन वो उसको सपोर्ट नहीं कर रहा, इसका अपोजिट, तो इन दैट केस आपका चॉइस बनेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जिसके अंदर क्या लिखा होता है कि both the statements are correct and R is not the correct explanation of A. ठीक है, तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को ध्यान दें। नेक्स्ट पॉइंट है try to darken the circle of correct response immediately after finding out the correct choice. अक्सर क्या होता है कि हम लोग कुछ क्वेश्चंस या पूरे paper को करने के बाद सोचते हैं लास्ट में डार्कन करें। इमेजिन करिए अगर आपका paper पूरा खत्म हो जाता है, समय पूरा खत्म हो गया और आपने अब डार्क करना स्टार्ट किया, तो क्या आपको paper hall में उस चीज़ के लिए फैसिलिटी मिलेगा? नहीं मिलेगा। आपका ओ एम आर ब्लैंक छूट जाएगा और आप फेल हो जाओगे। इसीलिए Time को मैनेज करने के लिए क्या करिए, क्वेश्चन को करते ही तुरंत उसको अपने ऑप्शंस को देखकर करेक्ट जगह तुरंत मार्क करिए, क्योंकि कई बार ये भी देखा गया है कि बल्क में सर्कल करते, करते समय बच्चे किसी और के सर्कल किसी और में कर देते हैं एंड एज अ रिजल्ट दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो आपको डार्कन करना है फ्री माइंड से, स्पेस रखते हुए, स्पेस इन द सेंस कि टाइम का स्पेस रखते हुए करिए और तुरंत उसको सर्कल कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट इंस्ट्रक्शन मेरी तरफ से है कि use wisely the final response column. जैसा आप सभी जानते हो कि फाइनल रिस्पॉन्स कॉलम आपको मिलता है हैश और साथ ही साथ स्टार। ये जो आखिरी कॉलम सीबीएसई ने ऐड किए, इनको अच्छे से यूज़ करिए, जो आपको अपने क्वेश्चंस के राइट साइड में मिलने वाला है। इस तरह से यूज़ करना है कि हैश में आपको वो क्वेश्चन ही मार्क करने हैं जिसको आपने अटेम्प्ट नहीं किया। आपने कर भी लिया है तो भी आप चाहते हैं कि हमें ये काउंट नहीं करवाना, तो आप हैश में उसको यूज़ कर लीजिए। और स्टार के अंदर आपको बॉक्स मिलना है, उस बॉक्स में आपको करेक्ट रिस्पॉन्स भरना है। अगर आपने एक से ज़्यादा सर्कल भी कर दिया है और आपको कंफर्म करवाना है कि मेरा ऑप्शन कौन सा सही है, तो आप बॉक्स में करेक्ट वाला लिख दीजिए, वही फाइनली आपका आंसर माना जाएगा। तो इस ऑप्शन को, या तो मैं कहूँगा इस वेपन को, इस एक अपॉर्चुनिटी को आप सबसे बेस्ट वे में यूज़ करिए, सो दैट कि आपका कोई मिस्टेक अगर होता है तो वो उसमें ईजिली कवर अप हो जाए। तो इन सभी के साथ मेरे इंस्ट्रक्शंस, मेरे सजेशन ओवर होते हैं और इन सभी के साथ मैं आप सभी को गुड लक विश करता हूं आपके एग्जाम के लिए। होप सो कि आप सभी बेस्ट करें। और अगर आपका ये, आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल है आपके लिए और मेरी ये ट्रिक सजेशन आपके लिए किसी भी तरह से फ़ायदेमंद हो, तो ज़रूर से ज़रूर एक लाइक करें, अपने फीडबैक Comment Section में लिखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.